हलो प्रेंट्स हमने इंफ्लेशन को समय ले इञाज रिश्ड़ा्ट करद अधा धाटी मां का बख्चा हमने यह देखा दा दिमांड कैसे बढ़ती हैं उसमें एक चब सब्धा था सस्ती मौद्रिक नहीं अर्फार लोगों के पास जब जैसे धन पहुंचता तो क्या करते हैं दिमांड जादा करते हैं और इस डिमांड जॉब जादा करने के बदे से क्या होता है कि इंफिलेशन की कंडिशन होती बागि दो इंफिलेशन की वहां जा रहा है जो मौतरिक नीती इस रूप में ब्राए जाती है कि जिसके दुआ आर्बियाई के द्वार्ट एक्ष्ट करने का प्रसुनिया है कि 파ार्ट केसे अर्फर इंफ्लेशन को रोब सकती है कैसे अपने गोंका दिखा सकती है कि इंफ्लेशन और ना पढ़त चैसे उसको सवाइन इसी का उत्तर होता है पर्तेज देश के केंद्री बैंक के उसकी मोनेटरी पॉस मौत्री के नीति से ताथ पर यह है कि पर्तेज देश के केंद्री बैंक के द्वारा मुद्रा के स्वरूप को अर्था उसके परवा को नियंतिर करने के लिए बनाए जाने वाली मीधिया मुद्रा को हमें समझी लिया है मुद्रा क्या होती सवभावी के हर देश की सरकार क्या करती है कुछ मुद्रा फिक्स करती है जो वहां की बैधानी मुद्रा होती हमें की मुद्रा को क्या कर दिया गया वाहर कर दिया गया कुछ को अंदर लाए गया अर्था नहीं मुद्रा किया गया रिप्लेस यह जो प्रॉसेस थारिश से क्या ठिक्स है कि मुद्रा कौन से चले और यह जो पॉलसी वोन की कितनी मुद्रा किस समय बाजार में लहेगी यही होती है परतिक देश के के अध्री बैंट के दुदारा निर्धारित की जाने वाली मौद्री गिनिती का इ कुल्सन और प्ड़ते अग्धे केंडरी बेंक क्या करती है दोनेटरी पौरशी बनाने की जीम्यदारी आपके देश हमें किसको दिये आर्बिया रिजल आफ ईंडिये अब जो आघ यहां को यहां ओनेटरी पौक सी बनाने के जिम्मेदारी दी गए है तो इसके कुछ उद्देश बताएगे है यह पहला उद्देश है वह है मुद्रा इस फीती का क्या करना नियंत्रन मुद्रा इस फीती का जो नियंत्रन करना है यह हमने देखा था हमने यह समय का प्रयास किया था कि कैसे दिमांड पुष चो इंफ्लेशन है उसमें क्या थी तगलता जब बारकेड में बढ़ रही थी तो उससे क्या हो रहता इंफ्लेशन की करने सब अभी के मुद्राइस पीटी को नियंतिव करने के लिए किन उपारों का परयोग कर सती है या करती लेगिं मौनेटरी पॉलसी क्या है इससे बड़ी संखल्पना सिर्फ मुद्राइस पीटी को नियंतिव करने की कर्ट्रोल करने का भी पॉलसी नहीं इसके अलावा भी इसके कुछ उत्देश इसका दूसरा उत्देश है हुआ है विदेशी मुद्रा के द्वारा राष्टि मुद्रा के बिन में दर में क्या रखना? बिन में दर में इस्थीरता रखना अर्थार दू देश अपने देश की मुद्रा का भी देश की मुद्रा से एक्सचेंज रेंट में बहुत ज्यादा अंतर ना आए इसकी भीचिमेदारी किसकी है? जैसे समार संदों में कहूं तो आपके हां के जो करेंसी है रूपया अगर डॉलर के तुला तमक रोचन दोनों को एक्सचेंज करने के रेट में बहुत ज्यादा फ्लेक्ट्योशन होगा तो कर्डिशन क्या होगी? सही नहीं होगी अर्थात जितना ही वह दोनों इस्थिर रहेंगे किसी भी देश के अर्ष्योशन के लिए क्या होगा उतना है तो मुद्रक आपकी मॉनेटरी पौसी का एक पहला लक्ष हो गया जिसको मैं एक से डिनोड कर रहा हूं मुद्रा इस पिती को दूसरा औरा ऐस अर्थ और को यह preço करना हो तहार लिए किसी अपने देश की सम्रत्थी दर को क्या करना ब elegante संब्रद्धि दर को बनाए रखना से ताथ पर यह है अर्थ ब्योस्था में जितनी मुद्रा चाहिए उतनी मुद्रा कम से कम कहां बनाए रखना जिसके ऐसी कंडिशन ना हो कि हमारे पात प्रोडक्शन के लिए क्या हो पैसा ही ना मुद्र करतें कि तो अ्र्थ पर रखने की बीचिंगरारी एक मौद्री की नीती के माध्रम से किसके पास , अब हम एक एक मुद्रे को देखते हैं कि आकि मोद्री के मांद्रम से कैसे कैसे रढम ओ को करते हिं हम बिल्कुर इस पर बात नहीं कर रहे हैं कि बाधिशीत वर्गों से और सुचीत में कौण से हैं और या इकॉन से कैसे जो है कि इनको लाइसेंस मिलता हो अलग हम बात कर रहेंगे अभी हम बात कर रहे हैं मोनेटरी पॉल्सी के उद्देश और उन उद्देश से महने जो चैप्टर अपना क्रम्प्लीट किया था मुद्रा इस्पीती इन दोनों में क्या को रिलेशन इसको हम समझने का प्रयास करते हैं उसके बाद हम देखेंगे विदेशी मुद्रा के द्वारा राश्टी मुद् देखें कि आर्बियाई आखिन मुद्रा इस्थीती पर नियंतिव करने के लिए वह किमकी माध्मों का प्रयोग कर सकती है या कर सकती है या अफिर करती है कि बाद लोल इससे पहले हम यह जाना ही कि कैसे करते हैं वह क्या करती है क्वार रिट ने देती नहीं तो बैक्स जुड़े हुए हैं और वियाई से कि फिर ऐभी नंट Parents स्वाख सहां को देखना है कि बैंक काम काम कुसे करते हैं और यह किसके अंडर में कर रहा यह अधिय लेकम करते हुं कि फ्रोड़ी कारवाली क्या हुथी फोड़ा समल लिए और फिर उसके बाद हम अपने उसी टॉपिक प्राइब जैसे जो बैक होता है । वह है क्या करता है अर्थाथ जो भी लें दें करता है किस से करता है। इसी जमारासी से बैंक क्या करते हैं कुछ पैसा वो निकाल कर अपना दर्बार कैसे करता भी एक मिन्ट में समझें यह जो जमा लासी हम करते हैं आपस क्या भी कलता है एक होता है हमारे पास टाइम निपोजिट जिसको आप क्या बोलता है जिसको आप बोलते हैं ठीक्स डीपोजिट दूसरा होता है दिमान डीपोजिट डिमांड डिपोजिट होती है मांग जमां और टाइम मेरा डिपोजिट मतलब सावथी जमां जिसको आप ठिक्स डिपोजिट भी बोलते हैं डिमांड डिमांड डिपोजिट जिसको जब चाहें आप निकाल लें यह जो डिमांड डिपोजिट है इसको आपने देकर दो खाते देखे होंगे, यह current होता है, account होता है, और दूसरा saving जो account होता है, उसमें चुबी पैसा है, जब आपका मन करता है, क्या करते हैं, जाके निकाल लेते हैं, यह किसके होतारण, demand deposit की, और जो जबी time deposit की, जो से आपने पैसा कोई स्कीम ले, और दस साल के लिए fix कर लिए, कि हम द अर्थात बैंक अंडिटियर से ताप पर है कि नेट डिमांड एंड टाइम लाइबिल्टी नेट डिमांड टाइम लाइबिल्टी अर्थात बैंकों किसी को क्या बोलते हैं कुल देटा कि लिटियर क्या किसरों में है लिए और कि कुल देटा कि क्यों कि आखीर यह जो पैसा है यह क्या है बैंक का तो है हम ने जो पैसा दिया किसी रूप में चैन डिमांड डिपोजिट रूप में प्रियन को न है आप इसको वापिस संदधाय कैसे कंडना इसको मुरूतर हुमें आप इसमें सब्वेशेल करता कि कि माले और दर य제 हो कि इब दक्सम्रों एक जमा कि कि ना जमा हो गया ये हजार एक जमा मेड़ा अब ये दसुम्रों टर रहे हैं तो बैक और विस फार आपक पर ये था क्वेह रिखैं consider जो दस लोग जमा किये सो भावी एकी दिन तो मां में आने ही जाएंगे यह कभी कभी आएंगे इन्होंने जमा कर दिया है तो बैंक क्या करते हैं इतना अपने पास रिजर्ब रखते हैं कि किसी को बापस लोड़के ना जाना पड़े महाली जो उन्होंने 500 रुपए क्या कि अपने पास रख लिया अब जो 500 रुपए बचाये वो क्या करें वह रेंड के रूप में लोन के रूप में क्या करेंगे आपको उतहार देंगे और जो यह उतहार देते हैं यही कहलाता है बैंको की परिसंपत्ति और आधात परिसमप्त्ति क्या है वह बैंकों का वह पैसा उप में लुप में क्या जा रहा है अब आपको यह समझेए कि आपक ने जो पैसा दिया, उसी पैसे से कैसा कर रहा है बहना किस रूप्ने कर रहा है कि वह आपका डिमाण डिपोजी और टाय डिपोजीट जो दोनों मिलकर क्या बना था नेट डिमान टाइम लाइबिल्टी अर्था बैंकों की क्या है कुल देता जो बन रही थी उस देता में से कुछ भागों क्या करता अपने पास रखता है आपको सुर्धा देने के लिए आपको अगर पैसे देन अब क्या है कि बैंकों पर क्या करना है आर्वियाई का नियंतर है आर्वियाई समय समय पर क्या करेगा बैंकों कुल निर्देश देगा और निर्देश इसलिए देगा कि आर्वियाई क्या डिसाइड कर रहा है कि मुद्ट्रा कितना मार्केट में रहना चाहिए और करना होगा मानना होगा कि कब किस रेट पर वह रिड दे लोंग जैसे अगर आर्वियाई यह कह दे कि रिड सस्ते दर पर दीजिए पहले मारी जी मुझे सौर पर चाहिए थे उधार और सौर पर मुझे लेने के लिए 10% टेक्स देना पुड़ा अब आर्वियाई कह दे कि नह यह एक जांप पशले अगर माली जी ऐसे ही हो क्या करें सबीबर को से कह दे कि आप रिल सस्ते पर दल कर दीजिए तो क्या करेंगे बैंक जादा पैसा देने लेगे हैं और जैसे ही जादा पैसे देएंगे फिर या होगा मार्केट में पैसा बढ़ जाएगा मार्केट में पैसे का बढ़ना या कम होना एक सब्द से डिनोट किया जाता है उसको बोलते हैं तरलता अर्थाग मार्केट में तरलता जादा होने से ताग पर है मार्केट में पैसा रुपया क्या होना जादा मार्केर में पैसा क्या होना कब होना अब देखिए कि RBI बैंकों पर कैसे अपना नियंतर रखकर मुद्रा स्थीति को कर्टोर करने का प्रयास करता है यह जान कर इसलिए मैंने आपको देए कि आपको थोड़ा बैंकों की कायर पढ़ारी समझ में आ रहा है और कुछ टर्मलोजी जैसे एंडी टीयल सब्द अभी बार बार ही हो जोगा तो आपके लिए नया सबना है कि क्या एंडी टीयल क्या है पढ़ने का यही तरीका वह अच्छा होता है कि आपके पास जो सब्दा है उसकी जान करें अगर चीजों को आप स्किप कर रहे हैं बार में देखने के छोड़ रहे हैं तो दरसला आप उसको पढ़ नहीं रहे अब देखिए बैंक पर क्या करता है कि RBI सबसे उपर है और उसके नीचे बैंक है और बैंक किस रूप में वहाँ रेवुलेशन रखता है सबसे पहला एक तरीका होता है CRR Cash Reserv Ratio CRR दरखवर है Cash Reserv Ratio Cash Reserv Ratio वह होता है जो NDTL का वहाँ होता है जो बैंकों को क्या करना होता है RBI के पास नगद रूप में रखना होता है अर्था किस रूप में रखना पढ़ता है Cash के रूप में रखना होता है इसी को क्या बोलते हैं आप CRR बोलते है Cash Reserv Ratio फिर प्रस नहीं है आपके तुरण दिमाख में आ जाएगा कि आखिर यह रखना क्यों होता है दरसल यह हुआ है बैंकों के डिफार्ट होने से बोकने के अर्थात RBI बैंकों से कहता है कि आप अपने एंडिट्रियर का कुछ एमाउंट क्या करो हमारे पास रख दो और सबसे बड़ी बात RBI भी इस पैसे का क्या करता है प्रियोग नहीं करता अर्थात जो पैसा बैंक ने है कि RBI को CRR के रुप में दिया वह कहा रखता ऐसे पड़ा इसलिए पड़ा रहता है कि डिफार्ट होने की कंडिशन बैंकों को ना नहीं दी जाए जब ज़रूरत हो क्या दिया या पैसे से उसके उसको कबर कर लिया अब यह है कि यह जो CRR है बरतमान समय में 4% अच्छा जो मैं डेटा दे रहा हूं परसेंट का इसको कभी भी आप इसको लाश मत मानेगा जब भी आपको इजाम देना हो से पहले क्या करना चेकर क्योंकि यह जो भी लेक होते हैं समय समय पार RBI क्या करता रहता चलिए माल यह बास वहीं बरतमान समय में है कि हैं 4% अब आर्पिय क्या ही कहा है कि NDPR माल यह हमारा सो ही रूपए और सो रूपए में हमको 4% क्या करना है RBI के पास देना है तो हमारे पास अब जो एमांट बचा मों क्या है 96 रूपीस अब अगर RBI कह दे गिनने एंडी टियर का आपको देना है 10% तो आपके पास कितना मचेगा 90 रूपिस अर्थाद CRR को कम और जादा करकर क्या किया दा सकता है बैंकों को बैंकों के द्वारा रिव और लोन दिये जाने के मात्रा को क्या किया सकता कम और जादा के रख जैसे अब दस परसेंट कर दिया गया तो अब बैंकों के पास क्या उचना पे रुपए ही मचे सो अपने पास भी रख सकता था किसी अनिकार सोभाविक है यह क्या चला गया है उसके पास चला गया अब यह जो पैसा चला गया यह н Sophia के पास अब जो आयर भी आए की पास जब पैसा चला गया है तो ऑक कोई इसकी कंडिशन लेकिन सबसेस्टे बड़ी बात है किस बरूस से चलते रहे बैंकों की क्रेडिट नहीं होती होग एक क्रेडिट होती आर बि आए ओं हरस सरक्का जो हमने सीखा है भारतिय बैंकिंग पढ़ाली से उसी की कम्यों को क्या करने है दूर करने का एक प्याद अर्थात कैस रिजर्ब लेश्यू से ताथ पर क्या है कि एंटियर का उह परसेंट जो क्या करना है बैंको को आर्बियाई के पास रख देना है और सबसे बड़ी बात यह है कि इस यह राग पर आर्बियाई क्या करेगी इनको कोई भ्याज भी लेंदेगे अर्थास ऐसा नहीं कि बैंकों ने रख दिया तो इसके कुछ इनकों ब्याद में लगए आज भी नहीं में रहा है सिर्फ इसलिए रखना है कि बैंक डिफार्ट होने की कंडिशन बैंकों की ना है और यह जो एक जिर्मेदारी इसलिए है कि लोगों का विश्वास किस्वर ब वह होता है एसलार इस्टेटुरे लिक्विडिटी रेसियो एसलार से टाप पर हुआ है बैंकों का एंडी टीयल का वह भाग जो उन्हें स्वयन के पास रखना होता है और स्वयन के पास जो रखना होता है तीन रुप मोर्य तो नगध्र दूसरा प्रतिगहुती के रूप में कि तीसरा सोना पी है लेकिन लखना जार्फ इस सवयन के अपने पासिंग और रखना आप यह जो सवयन के उन पास पैसा ही नहीं है अब यह जो कंडिशन है SLR की यह एक कंडिशन आपने देखी RBI के पास अब एक देखी अब क्या है कि बैंक को अगर इनमें रखना है अगर आफी बैंक चला रहे हों तो आप किसमें रखना को संगे नगत की रूप में प्रतिभूती की रूप में सोना क्रूप सबसे बड़ी वासे जो परसेंट आप याई है कि माल लिए आप से कह दिया कि एंडी टीर का 20% आपक जब आपको रखना तो किस रूप में रखना चाहें गया तो इसमें क्या है या क्या उत्पादक हो जाए पैसा तब तो पादक नहीं है जब तब कहीं इवेज नहीं हुआ जैसे आप अपने पॉकेट में पाउम सो हजार रुपे तर रखे रहें तो उसकी कोई भी भूंका नहीं है प्रोड़क्शन में लेकिक उसी पाउम सो से हजार रुपे से कुछ चीजों में इन्वेस्ट कर दें तो हो सकता है उसका उत्पादर ता बढ़ जाए इसी है जो एसलार के रूप में वैंको को पैसा रखना वो किसकी रूप में रखते हैं प्रतवीति और सोना प् जिस पर भारत सरकारी जिम्नेदारी लेती है कि अब प्रतिभूति आप ले लेजे मैं भविस्ट में जब भी आपको आपसे खरीदूंगा मैं आपको कुछ फ्रॉक्रिट दूंगा तो यह हो क्या होता थ्वप यह प्रतिभूति और सोना से आप अच्छी तर से प्रचित ह इस पर बात करने की जरूरत भी नहीं है आप मुझसे जा रखाते हैं सवभावी के प्रतिभूति यह सोना के रूप में क्या किया गया है वैसर रखा गया है तो यह चुग इनकी कीमत क्या होगी बढ़ेगी प्रतिभूति जिते लंबे समय के बाद आप क्या करेंगे क्या होगी उसकी कीमत बढ़ जाएगी इसलिए बैंक क्या करते हैं सेलाग की रूप में रखते हैं अब अगर क्या करें बैंक ने जैसे क्या किया था किया था निभारित किया था तरलता को कम और जाना तरतास मैं अर्थ ब्युवस्था में कितनी मुद्रा की मात्र होई तरलता सेम प्रोसेस क्या कर सकता है अगर 20 परसेंट कि नहीं अब क्या करना है 40 परसेंट आपको पैसा अपने पास रखना है और पहले पैसा रखवाई लिया तो क्या होगा बैंक अब कम पैसे रिड़ पर दे पाएंगे और कम पैसे रिड़ पर दे पाएंगे तो क्या होगा यहीं कंडिशन क्या होगी तरलता म कम और ज्यादा होगी और फाइज़ जो condition एसल आ कि है ये क्या है तब है कि जब वो चाम जान जैसे इसको कम और जाना करेगी ओक्तव कर दिसन रूप में तरränस्दा में कमी ज्यादा हो जाएं और इस तरहे दो माध्यम आपने देखे और इन दोनों मार्ध्यमों से RBI क्या कर सकती है तरलता को कंटोर कर सकती है फिर एक सब्द आता है वो सब्द होता है आपका रेपो रेट इसको RRB आपने सुनाओ रेपो रेट वहर रेट होता है जिस रेट पर क्या करते हैं बैंक RBI से अल्पकालिक समय के लिए अल्पकालिक समय के लिए क्या करते हैं रिड रेट जैसे माली जो बैंक है बैंक चला उसने कुछ पैसा रखा हुआ था कि वह जब भी कोई उसके पास आएगा वह देगा रेट देगा पर दिए तो पैसे की जब पर दिए तो आपने करते हैं और यहां के लिए अनकालिक समय के लिए अर्था एक दिन से लेकर दिन के लिए तो क्या है रेपो रेट गेमाधम से लेती है जिस दरपर RBI से बैंक अल्प कालिंग समय के लिए लिए अब यह जो रिड़ दे रहे हैं सो आथे इंक अर्वियाई को क्या करना होगा बैक जो भी पैसा लेंगे उसससी है क्या करना होगा ब्यार देना मालेजी अगर इस समय 6.25 है मन कहां मालेजी अगर 6.25% क्या है और यह कंडिशन प्रकार का होता है इसको थोड़ा साथ समझेगे करता है